तर्मुष्कार में अबरिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है चल्चलाती घर्मी के बीच लोगों को मौनसून का इंतजार है हाला कि बिहार में मौनसून आने में अभी समय है लेकिन फिर भी लोगों को गर्मी की मार के बीच मौनसून का ही इंतजार है लोगडाउन के कारण भले ही लोग घरों में बंधो लेकिन गर्मी में घर से लेकर बाहर तक लोगों का बुरा हाल कर दिया है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर बिहार में मौनसून कब दस्तक देने वाला है मौसम विग्यानिकों की तरफ से मिली जानकारी के नुसार 15 जून को मौनसून बिहार में प्रवेश कर सकता है हाला कि मौसम विग्यानिकों की तरफ से केरल में मौनसून के प्रवेश करने की तारीख एक जून बताई गई थी लेकिन मौनसून अपने निधारिस समय से दो दिन देरी से यानि की तीन जुन को पहुँचा हाला कि बिहार की बात करें तो मौसम विज्ञानिकों ने यह सपष्ट कर दिया है कि बिहार में मौनसून समय पर प्रवेश करेगी इससे पहले तक रजमे तापमान 38 से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया था हाला कि लोगों को 42 डिग्री के आसपास तापमान का आभास होगा तापमान अतितिक बढ़ने के कारण दोपहर के बात से ही गरजने वाले बादल बनेंगे कुछ हिलाकों में बारिश भी होते रहेगी हाला कि इस बार की बारिश थोड़ी कमजोर होने वाली है मौसम विज्ञानिकों ने इस बात की साफ संकित दे दिये हैं कि मौनसून की एंटरी तो समय पर होगी लेकिन इस बार मौनसून कमजोर नजर आएगा वहीं इस साल अगर प्री मौनसून की बात की जाए तो सामाने से करीब 40 फीजदी अधिक बारिश तरच की गई है जिसमें चकरवाती तूफान का योगदान काफी अधिक देखने को मिला वहीं मौसम विभाग ने बताया कि मौसम में कभी भी परिवर्तन हो सकता है पिछले साल की बारिश की बात करे तो पिछले साल मौनसून की दस तक बिहार में 13 जून को हुई थी हलाकि इस बार यह एंट्री 15 जून को होने वाली है इस बीच पटना मौसम विज्ञान केंडर के विज्ञानी संजय कुमार का कहना है कि सभी की नजर मौनसून पटिकी है अगले 24 घंटे में पता चल जाएगा कि मौनसून कितने दिनों में बंगाल की तरफ से मुड़ता है फिलहाल प्रदेश में पस्चमी हवाओं के कारण काफी गर्मी और मस है ज्यादा नमी वाले छेत्रों में आंधी के साथ बारिश भी हो रही है पटना में सित मौसम विज्ञान विभाग के केंद्र ने बिहार के 12 जिलों के लिए 10 जून तक येलो एलर्ट जारी क्या है मौनसून के बंगाल की तरफ मुड़ते ही बिहार और जारखंड में मौनसून की बारिश शुरू हुपाएगी राजधानी के बादावरण में फैली नमी और तेजूप के कारण लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है ज्यादा नमी वाले छेत्र में आंधी के साथ बारिश हो रही है रविवार की ही बात करें तो कटिहार, भागलपूर, बांका, मुंगेर, खगड़िया, जमूई, किशनगंज, पूर्णिया, अरररिया, मध्यपूरा, सहरसा, सुपॉल में बारिश हुई जो इसके बाद ही इन जिलो के लिए मौसम विज्ञान केंद्र ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है इसके साथ ही हम उमीद करते हैं कि जल्द ही मौनसून बिहार में भी दस्तक दे दे फिलहाल गर्मी ने लोगों का बुरा हाल कर रखा है लगादार चल रही पच्छया हवा के कारण उमस भरी सिती उत्पन होती नजर आ रही है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद